हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। CET group D संबंधित अपडेट है। सभी को hssc एक मौका देने जा रहा है। ये मौका किन किन को मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसके ऊपर बात करेंगे। हाई कोर्ट पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। पाँच नंबर वाला जो केस है वो कोर्ट में चल रहा है। पाँच नंबर के बगैर भर्ती करेंगे या पाँच नंबर के साथ भर्ती करेंगे, अभी 18 जनवरी को ये फैसला होगा। 18 जनवरी को हियरिंग है, उसके बाद ही कुछ आइडिया लगेगा। तो सभी की निगाहें हाई कोर्ट पर टिकी हुई है, चाहे वो हरियाणा का युवा हो, चाहे वो हरियाणा का आयोग hssc हो, ठीक है। और साथ में ही फाइनल रिजल्ट कब तक देने की उम्मीद की जा सकती है वो भी यहाँ पे हम देखने वाले हैं। इंटरेस्टेड हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर अपडेट आपके मोबाइल पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहे। तो यहाँ पर देखिए, हाई कोर्ट के आदेश पर टिका आर्थिक सामाजिक अंक देने का फैसला। तो group D के cet के घोषित परिणाम में आर्थिक व सामाजिक अंक फिलहाल स्थगित कर दिए गए हैं। दरअसल आर्थिक व सामाजिक अंकों को लेकर हाई कोर्ट में केस विचाराधीन है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का कहना है कि हाई कोर्ट के फैसले अनुसार रिजल्ट जारी किया जाएगा। यानी कि आपको आगे के प्रोसेस में भी थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन वो टाइम कब तक वो बताऊंगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि अभी आयोग के पास नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने विस्तृत परिणाम भेजा नहीं है। अभी डिटेल रिजल्ट hssc के पास नहीं आया है। परिणाम आते ही सभी पदों का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। मैंने कल आपको बताया था, मैंने उसमें बताया था कि भर्ती का प्रोसेस कैसे होगा, तो उसमें मैंने एक एडवर्टाइजमेंट की जिक्र किया था। तो ये उसी की बात कर रहे हैं कि जब ये डिटेल रिजल्ट आएगा तब ये एडवर्टाइजमेंट जारी करेंगे। उन्होंने बताया कि इससे पहले अभ्यर्थियों से आपत्तियां मांगी जाएंगी। तो ये एक मौका हरियाणा सरकार दे रही है, hssc दे रही है कि आपके रिजल्ट में आपने देखा कि कुछ गड़बड़ है। गड़बड़ कैसे कि नाम की स्पेलिंग चेंज हो रखी है, कैटेगरी चेंज हो रखी है, वो चीज़ें जो आप साबित कर सकते हैं कि फॉर्म में मैंने सही डाली है लेकिन अब यहाँ पे आपने गलती कर दी है, ये चीज़ें करेक्शन का मौका दिया जाएगा। और ऐसी चीज़ें नहीं कि भाई आपने पहले एस सी कैटेगरी में फॉर्म भर रखा था और वो आपकी गलत थी तो आप कह दो कि मेरी तो भाई बीसी में ठीक, मेरे तो बीसी में डलवाना है, तो ऐसा नहीं होगा। कैटेगरी आपकी चेंज नहीं होगी। हाँ, यदि वो अभी क्लरिकल मिस्टेक हो गई है hssc से तो वो ठीक हो सकती है, अदरवाइज़ आप चाहें तो कैटेगरी चेंज नहीं कर सकते हैं। ना ही आप नंबर क्लेम कर सकते हैं, ना ही नंबर आप छोड़ सकते हैं। छोड़ने के ऊपर hssc अभी विचार कर रहा है, ठीक है।
आपत्तियां दूर होने के बाद विकल्प भरने के लिए एक सप्ताह के लिए पोर्टल खोला जाएगा। तो ये मान के चलो कि अगला सप्ताह तो आपका इसी में निकल जाएगा, अब सोमवार से लेके संडे तक, ठीक है। उसके बाद अगले सप्ताह यानी कि आज होगी बीस तारीख के बाद पोर्टल होगा और वो पोर्टल आपका लगभग तीस तारीख तक चलेगा ऑप्शन भरने का, ठीक है, विकल्प भरने का। तो यहाँ पे डाटा बता रखा है किस पोस्ट में कितनी कितनी वैकेंसी है। अब एक दूसरी डिटेल देख लेते हैं जी। ये एक गलियारे में चर्चा का विषय होता है जी, उसके बारे में बताया गया है, अभी बता देते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, group D के लगभग चौदह हज़ार पदों पर भर्ती होनी है। अब चर्चा यह है कि ग्रुप सी के लगभग चौदह हज़ार पदों का रिजल्ट चौदह फरवरी से पहले जारी करने पर आयोग विचार कर सकता है। इसी तरह group D की चौदह हज़ार पदों पर भर्ती भी चौदह फरवरी के आसपास हो सकती है। तो यानी कि क्या कर रहे हैं भाई, ये चौदह हज़ार पद ग्रुप सी के, चौदह हज़ार पद group D के, तारीख भी चौदह फरवरी, ठीक है। तो चौदह फरवरी के आसपास जो फाइनल रिजल्ट है वो घोषित हो सकता है। तब तक ग्रुप सी के अन्य बच्चे ग्रुपों का पेपर भी लिया जा सकता है। टीजीटी भर्ती पर कोर्ट केस है, स्टे हटने के ऊपर विचार किया जा रहा है। जैसे स्टे हट जाएगा तो ज्वाइनिंग मिल जाएगी, या इस बार कोर्ट में रिक्वेस्ट की जाएगी कि हमें मौका दे दो, हम फाइनल फैसला आपके अनुसार कर लेंगे, तब तक रिजल्ट निकाल देते हैं, ठीक है। और साठ हज़ार एच के आर में और भर्तियाँ आपकी आएगी दोस्तों इलेक्शन से पहले, ठीक है। और यहाँ पर ये युवा भी मांग कर रहे हैं भाई हरियाणा पुलिस में तीन साल की छूट दी जाए और हरियाणा पुलिस भर्ती में सीईटी क्वालिफाई सभी को मौका मिलना चाहिए, ना कि सात गुणा चार गुणा पाँच गुणा को। तो ये थी आज की अपडेट दोस्तों। आपकी राय क्या है इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और सरकार चाहे तो भाई रातों रात रिजल्ट जारी कर सकती है। किसी भी भर्ती को पाँच महीने पाँच साल लटकाना हो तो पाँच साल लटका सकती है। किसी भर्ती को यदि तीन महीने में कंप्लीट करना हो तो तीन महीने में वो कंप्लीट भी कर सकती है। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।